हम बात कर रहे हैं आयोसी की इंडियान ओइल कॉर्पोरेशन की अज के दिन की बात करें तो फिलाल स्टॉक में हमको दो पर्सेंट के ऊपर के आप साइट के साथ स्टॉक जो है ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है हम देख सकते स्टॉक 173.15 पैसे पर फिलाल हमको ट्रेड होत सावा नजर आ अपने इससे पहले हमने डिसकस किया था कि 180 के लेवल को ब्रेक आट करने के लिए स्टॉक को एट लिस 170 के ऊपर सस्टेंड होना पड़ेगा स्टॉक ने 170 के लेवल को ब्रेकडाउन किया और गिरावट देखने के लिए 154 के लेवल से सपोर्ट लेकर बांस तो इस बांस बैक के साथ हम देख सकते हैं लगातार हमको तेजी दिखाता हुआ 170 के लेवल को उपर की और ब्रेक आट करके ऊपर की ओर सस्टेंड होना इंपोर्टन है 180 के लेवल को ब्रेक आट करके लगातार तेजी दिखाने के लिए अब इस टॉक जहां से जहां इमिडियेट सपोर्ट का काम करेगा इसको ब्रेकडाउन कर गया तो जहां से सपोर्ट लेकर बॉन्स बैक किया 165 का लेवल जब तक इसके ऊपर आप स्टॉक तब तक आप साइट के चांस बने हुए अगर इस लेवल को ब्रेकडाउन कर जाता है तो फिर हमको अगेन इसमे में गिरावट डेखने के लिए मिल सकती है यहां से आप अगर तार्गेट की बात करें दोस्तों तो immediate target रहेगा 174 175 का लेवल जहां से इससे पहले इस्टाक हमको rejection दिखा चुका है immediate target बनेगा अपना 174 का लेवल इसको breakout कर गया तो next target रहेगा 180 का लेवल और 180 का लेवल इसका तगडार important resistance है लगातार तेजी के लिए stock को 180 के लेवल को breakout करके उपर सस्टेन होना important है हम देख सकते गिरावट के बाद bonds back वाता breakout नहीं कर पाया अगें गिरावट अगें जंप आया है और गिरावट के बाद bonds back हो रहा है तो 180 का लेवल तगडा resistance रहेगा इस bonds back के साथ हो सकता है इस लेवल को breakout कर जाए लेकिन उपर sustain होना important है लगातार बड़ी तेजी के लिए वीडियो अगर आप teammate account open करना जाते हो तो description में दी गई लिंक से कर सकते हो एजुकेशन परपस के लिए कोई बाइस है लिए hold की सला नहीं है तो पत्व अब हम करना लिए